पूरब का ऑक्सफोर्ड कहे जाने वाला Allahabad University, आईएएस बनाने की फैक्ट्री कहे जाने वाला Allahabad University, आज Allahabad University के लिए एक बुरी खबर है। क्या है बुरी खबर, इस वीडियो में इस बात को डिटेल से जानेंगे। और इस खबर के बारे में Allahabad University की कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव का, का क्या कहना है, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे। एक्चुअल में ये जो खबर है ये Allahabad University के रैंकिंग पर आ, है। तो ये खबर क्या है, आइए देखते हैं। यहाँ पर लिखा है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय सरकार की रैंकिंग में पूरब का ऑक्सफोर्ड लगातार तीसरी बार फिसड्डी। अब आगे देखिए क्या लिखा है। आगे लिखा है, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने गुरुवार को national institutional रैंकिंग framework NIRF की 2021 की संस्थागत रैंकिंग जारी कर दी। पूरब का ऑक्सफोर्ड कहे जाने वाले इलाहाबाद विश्वविद्यालय की रैंकिंग में इस बार भी सुधार नहीं हुआ। इलाहाबाद रैंकिंग में इलाहाबाद विश्वविद्यालय लगातार तीसरी बार देश भर के शीर्ष 200 उच्च शैक्षिक संस्थानों की सूची से बाहर है। आगे लिखा है, M A N M A M N N I T की रैंकिंग में सुधार हुआ है। यह संस्थान देश के शीर्ष 100 उच्च शैक्षिक संस्थानों में अट्ठाईस अट्ठाईसवें पायदान पर है, सॉरी अट्ठासीवें पायदान पर है, जबकि पिछले साल की रैंकिंग में यह पाँच पायदान नीचे तिरानवे तिरानवे पायदान पर था। देश के टॉप 200 उच्च शैक्षिक संस्थानों में ट्रिपल आईटी का नाम नहीं है। गत वर्ष की तुलना में इसकी रैंकिंग में सुधार आया है। आगे लिखा है, प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव कुलपति विवि, मतलब इलाहाबाद विश्वविद्यालय की कुलपति, इन्होंने कहा पिछले कुछ महीनों में विश्वविद्यालय की स्थिति में सुधार के लिए काफ़ी प्रयास किया जा रहा है। इनका असर भले ही इस साल वर्ष की रैंकिंग पर, पर ना नहीं दिख रहा हो, पर आगे ज़रूर दिखेगा, क्योंकि किसी भी संस्थान के लिए एन आई आर एफ रैंकिंग लंबे समय के प्रयासों का नतीजा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।